Welcome to Technical Education.
Hello student, my name Anand Maurya. Okay, तो आज का जो क्लास है हमारा वो लाइन पे बेस्ड है, projection of line पे। projection of line पे जो हमारी क्रिटिकल कंडीशंस होती है, जो कि हमारी दोनों प्लेन से एंगल बनाती है, उसका हमारा ये सेकंड न्यूमेरिकल है। इससे पहले ऑलरेडी हम एक न्यूमेरिकल के सॉल्व कर चुके हैं और फर्स्ट न्यूमेरिकल को हमने काफ़ी बेटर तरीके से सिंपल वे में वहाँ पे चीज़ों को बताया था, जिसको आप देखना चाहें तो हमारे यूट्यूब चैनल पे उसको विजिट करके देख सकते हैं और जो बेसिक कॉन्सेप्ट हैं उनको क्लियर कर सकते हैं। तो ये हमारा सेकंड का न्यूमेरिकल है, इसको भी हम एकदम सिंपल वे में डिस्कस करने वाले हैं। तो कंटिन्यू सबसे पहले क्या करेंगे, हम जो न्यूमेरिकल दिया गया होगा उसके डाटा, गिवन डाटा को नोट आउट करेंगे, फिर उसको समझेंगे, फिर धीरे धीरे करके हम चीज़ों को प्लॉट करेंगे। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। जिसमें हमारा ये न्यूमेरिकल दिया गया है, जिसमें क्वेश्चन टू है, वो कह रहा है कि top view of 70 mm long line A B. It means क्या है कि एक लाइन है जिसकी लेंथ कितनी है 70 mm। It means ये लाइन है और इसकी लेंथ हमारी कितनी है 70 mm। जिसको कह रहा है कि अगर इस इसको क्या है देखा जा रहा है किससे, फ्रंट व्यू से, तो इसको जो फ्रंट व्यू से अगर इसको देखा जा रहा है तो इसका जो लेंथ है वो कितना आ रहा है 60 mm। और इसको अगर हमारा टॉप व्यू से इसको देखा जा रहा है तो इसका जो लेंथ है वो कितना हमें दिख रहा है 50 mm। मतलब ये बात कर रहा है किसकी, टॉप व्यू, it means क्या है, ऊपर से देखते हैं तो हमारा मिरर इमेज हमारा हॉरिजॉन्टल प्लेन पे बनता है, तो इस पे क्या है जो इसका प्लान, प्लान की जो साइज आ रही है वो हमारी दिख रही है, वो कितनी है 50 mm। और जो फ्रंट से जो इसका व्यू बन रहा है, it means क्या है, इस पे वर्टिकल प्लेन पे, तो उसका जो साइज है मेंशन वो कितना है 60 mm। It means हमने इससे पहले वाले लेक्चर में बताया था कि ये जो वैल्यूज होती हैं, because हमारी लाइन इस प्लेन से एंगल बनाती है, तो एंगल बनाने की वजह से हम इसका मिरर इमेज के जो साइज हैं वो हमेशा ट्रू लेंथ से कम ही आते हैं। ओके, इसका कॉन्सेप्ट क्या है, because अगर इसको हम सिंपल चीजों से समझना चाहें तो जस्ट लाइक मान लो कोई सन है, सन की लाइट हमारे, जस्ट लाइक हम ऑब्जेक्ट हैं, सन की लाइट हमारे एक एंगल से पड़ रही है, तो अगर एंगल से पड़ेगी तो हमारा जो रियल साइज का जो है, जो हमारा रियल हाइट है वो उससे क्या है कम हाइट का जो हमारा मिरर इमेज वो लैंड पे बनेगा। अगर सामने फ्रंट से पड़ेगी तो क्या है हमारा mirror image as it is वैसे ही बनेगा। तो इसी वजह से जो लाइन हमारी ये बनती है दोनों प्लेन से एंगल बनाती है, इसका जो हमारा एलिवेशन बनता है वर्टिकल प्लेन पे उसका साइज हमेशा कम हो जाता है, और इससे भी टॉप से देखते हैं फिर भी इसका रियल साइज से हमेशा साइज कम हो जाता है। तो ये क्या है काफी ज्यादा कॉन्सेप्चुअल चीजें हैं, वो काफी डाटा, गिवन डाटा को क्या चीज दिया गया, इसको नोट आउट करने के लिए काफी इंपॉर्टेंट ट्रिक्स एंड ट्रिप है। हमने इसको क्या है एनालाइज करके चीजों को सरल बनाने के लिए एनालाइज किया है। तो जिसमें ये लेंथ हमें पता चल गई, इसकी ये लेंथ पता चल गई और ये भी लेंथ पता चल गई। उसके बाद क्या कह रहा है, इसका जो एंड है, मतलब ये वाला सिरा, इसका ये एंड है वो 10 एम एम किससे है, एबो द एच बी, मतलब हॉरिजॉन्टल प्लेन से ऊपर है, और फ्रंट ऑफ वीपी मतलब 10 एम एम वर्टिकल प्लेन से भी क्या है, दूरी पे है। It means ये इस तरीके से एंगल बना रही है और इसके फ्रंट से देख रहे हैं तो प्रोजेक्शन हमारा इस पे बन रहा है, टॉप से देख रहे हैं तो प्रोजेक्शन ये। तो इसको जस्ट लाइक ऐसे करेंगे तो एक हमारा ऐसे रिजल्ट आएगा, दूसरा वाला ऐसे आएगा। तो जो भी जैसा आता है उसको हम अभी सिंपली ड्रॉ करते हैं और रिजल्ट को फाइंड आउट करते हैं। ओके, तो <clears throat> गिवन डाटा को पहले नोट कर लेते हैं। तो गिवन डाटा क्या है, गिवन डाटा क्या है, ट्रू लेंथ कितनी है, ट्रू लेंथ हमारी हमेशा ज़्यादा होती है, वो कितनी 70 एम एम हो जाएगी। फिर कह रहा है कि ये लाइन है जो कि हमें ए बी को मेजर किया जा रहा है fifty M M while the length of its front view, मतलब ये क्या फर्स्ट, ये टॉप से अगर हम देख रहे थे तो ये कितना दिख रही थी हमें 50 एम एम, मतलब टॉप से अगर देखते हैं तो कहाँ मिरर इमेज बनता है, हॉरिजॉन्टल प्लेन वाले पे। तो ये हमारी क्या है, हॉरिजॉन्टल प्लेन पे जो इसकी लेंथ दिखेगी वो कितनी दिखेगी, 50। मतलब ये क्या है, एक तरीके से ये क्या होगी, प्लान, प्लान वाली लेंथ होगी। और ये एलिवेशन वाली क्या है, एलिवेशन की लेंथ हमेशा क्या दिखेगी, एलिवेशन की लेंथ को भी हम नोट आउट करते हैं तो ये हमारा कितना है, 60 दिया रख, दे रखा है यहाँ पे, 60 को नोट कर लेते हैं। और फिर क्या दे रखा है कि हॉरिजॉन्टल प्लेन और वर्टिकल प्लेन से सेम डिस्टेंस, यहाँ 10 दे रखा है और यहाँ पे भी 10 दे रखा है। इट मीन्स क्या है, ए डैश भी 10 है और ए भी 10 है, मतलब ये क्या है, वर्टिकल प्लेन पे डिस्टेंस हो गई और ये हमारी हॉरिजॉन्टल प्लेन पे। तो ये हम डिस्टेंस को भी हमने नोट आउट कर लिया। तो ये सारा गिवन डाटा हमने नोट आउट कर लिया क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। ओके, अब इसमें हमें क्या है, कोई एंगल तो दे नहीं रखा है, तो अब हमें क्या है, इसको बना कैसे बनाएंगे, तो ये क्या है थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो गया, कैसे बनाएंगे विदाउट एंगल कैसे बनाएंगे। जिससे पहले वाला जो न्यूमेरिकल था उसमें एंगल दिया गया था तो हम आसानी से उसको बना पाए थे। तो सबसे पहले क्या है, जो इसका बेस वाला फिगर है उसको समझते हैं और फिर उसी तरीके से हम इसको एकदम सिंपल वे में बना लेंगे। ओके, तो ये बेस वाला एकदम फिगर समझते हैं, जिसमें ये क्या है हमारा, ये हमारी वर्टिकल प्लेन है, ये हमारा क्या है, वर्टिकल प्लेन है, ये हमारा हॉरिजॉन्टल प्लेन है। इसको बेटर तरीके से समझ लेते हैं, बस सारा कुछ इजीली बन जाएगा। अब यहाँ से ये क्या है, ये ट्रू लेंथ है, ये वाली लाइन, ये हमारी टीएल है, ट्रू लेंथ। और इधर क्या है हमारी, ये वाली ट्रू लेंथ है। ट्रू लेंथ हमेशा क्या है, ज्यादा होती है इसकी लेंथ, ये ट्रू लेंथ हो गई। अब क्या कराते थे हम, इससे पहले जो हम सॉल्व करते थे, सबसे पहले ये वाला पॉइंट फाइंड आउट करते थे। पॉइंट हमारा कितना है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग टेन है, तो टेन हमने ले लिया। और फिर क्या एंगल दी, दे नहीं रखा है हमें, तो एंगल इसमें दे रखा है, तो इसको समझते हैं ये ट्रू लेंथ है। और ये जो इसका ये बनता है, ये हमारा क्या है, ये हमारा, because ये वर्टिकल प्लेन है, वर्टिकल प्लेन में हमें हमेशा क्या बनता है, एलिवेशन, एलिवेशन व्यू बनता है। और उसके बाद ये वाला जो व्यू बनता है इसमें, ये हमेशा क्या है, प्लान व्यू बनता है। ये क्या है, एचपी में बन रहा है, टॉप से देखते हैं तो ये हमेशा प्लान व्यू बनता है। तो ये हमारी प्लान व्यू की लेंथ हो गई। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या दे रखा है कि क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये लेंथ दे रखी है, इसकी वैल्यू मान लो कुछ दे, दे रखी है और इसकी वैल्यू दे रखी है यहाँ पे, और ये वाली भी लेंथ क्या है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग टेन है। बस इतनी चीजें दे रखी हैं और हमें क्या करना है कि क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इसकी, इसके बीच में एंगल भी फाइंड आउट करना है, या फिर जो भी क्वेश्चन, क्वेश्चन में पूछता है उसके अकॉर्डिंग हमें ये चीजें फाइंड आउट करके बतानी होंगी। तो सिंपली क्या करना है कि इन्हीं डाटा का यूज करके ही हमें सारी चीजों को फाइंड आउट करना है। तो चलिए इसको ड्रॉ करते हैं, कैसे करते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, एक्स वाई एक्सिस खींचेंगे। इसी सिंपल का फिगर का यूज करते हुए हम सारी चीजों को अभी ड्रॉ करेंगे। हमने ये एक्स एंड वाई खींच लिया, जैसे कि ये देखो एक्स वाई एक्सिस खींची है। अब क्या है, गिवन डाटा हमारे पास दिया गया है कि इसकी ये डिस्टेंस दी गई है, कितनी दी गई है, टेन है। तो हम क्या है, यहाँ एक्स वाई एक्सिस से टेन की हाइट पे आते हैं और हम यहाँ पे टेन एम एम ले लेते हैं और एक पॉइंट ले लेते हैं। इधर भी क्या है, नीचे भी टेन है, तो नीचे भी आके हम टेन एम एम हाइट पे एक पॉइंट ले लेते हैं। अब लास्ट वाले क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ही वैसे ही करना है, सिंपली इस एक्स वाई एक्सिस के पैरेलल लाइन हमें खींचनी है दोनों साइड। तो हम क्या है, यहाँ पे स्केल रखेंगे मिनी ड्राफ्टर के ऊपर की ओर स्लाइड करेंगे और पैरेलल लाइन खींच देंगे।
यहाँ पर भी हम क्या है पैरेलल लाइन खींच देंगे। ओके, तो सिंपली हमने इतना काम कर लिया। ओके, अब बिकॉज हमें क्या है एंगल तो दे नहीं रखा है, तो सिंपली क्या करेंगे, जो ये ट्रू लेंथ है, यहाँ पे देखो ट्रू लेंथ जो दी गई है किस पे, जो हमारा ये एलिवेशन की, तो एलिवेशन की जो ट्रू लेंथ थी उसको भी हम एक बार देख लेते हैं। एलिवेशन का जो ट्रू लेंथ था, यहाँ पे एलिवेशन का जो ट्रू लेंथ था उसको हमने मेंशन कराया था यहाँ पे। एलिवेशन का जो ट्रू लेंथ है वो हमारा एलिवेशन का हमारा वर्टिकल प्लेन पे बनेगा। इट मीन्स क्या है, इसका जो ट्रू लेंथ है वो हमारा था 60 और ये कितना था, टॉप से जो देखते थे वो 50 बन रहा था, तो 60 ले लेंगे, 60। तो यहाँ पे फिर से इसको ड्रॉ कर लेते हैं। ये कितना था, 60 था और वो 50 था, मतलब ये एलिवेशन की लेंथ थी वो 60 दी थी और क्या था जो प्लान की लेंथ थी वो कितना 50 दी थी। ओके, अब <clears throat> ये वैल्यू लेके सिंपली हमें क्या करना है कि इस फिगर में आते हैं हम देखते हैं तो ये क्या है, एलिवेशन वाली लेंथ है, तो इसको बेटर तरीके से समझते हैं। ये क्या है, हमारी एलिवेशन की लेंथ है। ओके, तो ये एलिवेशन की लेंथ हमें क्या है, आर्क से मिलती थी, तो आर्क को जितनी लेंथ ये होगी उतनी same same as it is ये भी होगा। तो इसी लेंथ का यूज करके नीचे की ओर हम क्या है एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर देते हैं नीचे की ओर। ओके, तो सिंपली हम इसी का यूज कर रहे हैं। यहां से हमने क्या है लेंथ लिया, यहां से कितनी लेंथ लेंगे, वही 60 एम एम, ये वाली लेंथ एलिवेशन वाली ये वाली लेंथ लेंगे। और यहां से ये वाली लेंथ लेने के बाद हम यहां से नीचे की ओर, नीचे की ओर क्या करेंगे, नीचे की ओर ये वाली लाइन, जैसे यहाँ पे हमने ले लिया 60, ये 60 होगी तो ये भी 60 होगी। नीचे की ओर हम क्या है, नीचे की ओर लाइन डाल देंगे परपेंडिकुलर लाइन। तो हमने क्या है यहाँ से परपेंडिकुलर लाइन नीचे की ओर डाल दी। ओके, इतना काम कर लेंगे तो ये हमारा इतना काम हो गया। उसके बाद क्या करेंगे कि यहां से हमें क्या है एक पॉइंट मिलेगा। यहां से जो ट्रू लेंथ दी गई थी वहां पे, तो ट्रू लेंथ हमारी दी थी वो कितनी थी, ट्रू लेंथ की वैल्यू टीएल की वैल्यू कितनी थी, 70 एम एम। तो 70 एम एम यहां से लाके और कंपास की हेल्प से क्या करेंगे, एक 70 एम एम का यहाँ पे मार्क लगा देंगे। तो यहाँ पे क्या है 70 एम एम का यहाँ पे मार्क लग जाएगा, तो कहीं ना कहीं इसको कट करेगा 70 एम एम पे। तो अब हम जहां पे कट करेगा वहां पे इसको क्या है मिला देंगे। तो ये क्या हमारी ट्रू लेंथ टीएल हो गई।
ये कितनी है? ये सेवेंटी एम एम हमने इसको बना लिया। ओके, अब तो मतलब ये क्या हमारी, ये ट्रू लेंथ की वैल्यू आ गई, ये वाली वैल्यू। ओके, अब सिंपली इसी का यूज करके क्या करना है, हमें एक और मार्किंग कर लेना है, क्योंकि हमें दूसरी वैल्यू भी पता है, ये वाली, ये प्लान वाली वैल्यू कितनी है, 50। तो यहीं से लेके हम क्या करेंगे, इसी पॉइंट से जो प्लान वाली लेंथ है, it means ये 50, 50 का लेके यहाँ पे क्या करते थे, फर्स्ट वाली न्यूमेरिकल जैसे ये पॉइंट हमें मिल जाता था, इस पॉइंट पे ही क्या करते हैं, एक्स वाई एक्सिस के पैरेलल लाइन खींच देते थे। तो पैरेलल लाइन हमने क्या है, खींच दिया, तो ये खींच दिया। अब इसी लेंथ का यूज करना है जो हमारी प्लान वाली लेंथ थी, तो यहाँ से प्लान वाली लेंथ के लेके कंपास की हेल्प से और इस पे क्या है, आर्क लगा देंगे। तो इस तरीके से हमारा आर्क यहाँ पे इसको लग जाएगा। अब सिंपली क्या करना है, ये वाला पॉइंट हमें मिल गया। अब इस पॉइंट को क्या करना है, ऊपर की ओर लेके जाना है। ओके, और एकदम लास्ट तक लेके जाना है, यहां तक। तो हम क्या करेंगे, जस्ट लाइक इसी पॉइंट को क्या है, ऊपर की ओर ले जाएंगे, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में ऊपर की ओर ले गए। ओके, अब क्या करेंगे, यहां से हम क्या करेंगे, इस ये पॉइंट हमारा मिल गया तो वो हमारा पॉइंट कहीं ना कहीं अभी मिल जाएगा। अब इसकी क्या है लेंथ, हमें ट्रू लेंथ क्या है, ट्रू लेंथ ले लेंगे यहां से। ट्रू लेंथ हमारी कितनी थी, 70 एम एम। यहां से आर्क लगा देंगे, यहां से हम आर्क लगाएंगे, कहीं ना कहीं ये देखो आर्क लगा दिया है। यहां से इसकी लेंथ कितनी है, यही 70 एम एम। अब ये वाला जो लेंथ होगा हमारा, वो हमारा ये पॉइंट है। ये पॉइंट हमारा कैसे मिलेगा, इसके लिए हम क्या देखेंगे कि जो ट्रू लेंथ और ये दोनों पॉइंट हमारे एक ही जगह पे लाई करते हैं, और ये वाली लेंथ हमें ऑलरेडी पता है, वो कितनी थी, 60 एम एम। तो यहाँ से इस पॉइंट पे आएंगे और 60 एम एम का यहाँ पे क्या करेंगे, आर्क लगा देंगे, 60 एम एम का यहाँ पे आर्क लगा देंगे। तो जस्ट लाइक क्या है, 60 एम एम का आर्क लगा देंगे, तो सॉरी जस्ट लाइक 60 एम एम का आर्क यहाँ पे लगेगा। तो 60 एम एम का यहाँ पे हमने क्या किया, आर्क लगा दिया, यहाँ पे 60 एम एम का आर्क लगा दिया। तो ये हमारी आर्क लगा दिया, इस लाइन को कहीं ना कहीं कट करेगी, इससे मिला देंगे तो ये हमारी क्या है, ये हमारा क्या है, ये जो बना था वो क्या बना था, प्लान की लेंथ बनी थी, मतलब टॉप व्यू की जो रियल लेंथ थी वो बनी थी। ये हमारी क्या है, एलिवेशन की लेंथ बन जाएगी। कितनी है, यहाँ पे दे रखी है 60। और जब ये पॉइंट हमारा मिल गया तो ये पॉइंट और ये दोनों पॉइंट, मतलब एलिवेशन वाले और रियल लेंथ वाले, ये दोनों ही पॉइंट क्या करते हैं, एक ही जगह पे मीटअप करते हैं, एक ही लाइन से पास होते हैं। ये हमारा रूल है। तो यहां से क्या है, एक लाइन पैरेलल लाइन खींच देते हैं, अब रियल लेंथ हमारी कितनी थी, 70 एम एम, तो यहाँ से रख के आर्क का यूज करेंगे और एक एंगल बना लेंगे, एंगल एक मार्क लगा लेंगे, सॉरी आर्क लगा लेंगे, तो वो हमारा कहाँ यहाँ पे कहीं ना कहीं कट करेगा। इसकी लेंथ क्या होगी, 70 एम एम, तो हम इसको यहाँ से मिला देंगे। तो ये दोनों पॉइंट एक ही जगह पे लाई करते हैं, तो ये कितना हो गया, ये ट्रू लेंथ की वैल्यू कितनी हो गई, 70 एम एम। ओके, तो इसको बना दिया हमने। तो उसके बाद क्या है, ट्रू लेंथ मिल गई। अब क्या है क्वेश्चन में क्या है, पूछेगा कि हमारा थीटा पूछ सकता है, फाई पूछ सकता है, अल्फा पूछ सकता है, या फिर बीटा पूछ सकता है। तो ये क्या है, वैल्यूज पूछ सकता है क्वेश्चन में। तो ये हमारी क्या है, ये हमारा क्या है, थीटा होता है, और ये ट्रू लेंथ से जो बनता है वो क्या है, अल्फा होता है, और इधर से जो हमारा एंगल बनता है वो क्या है, फाई बनता है, जो हमारा मिरर इमेज से बनता है, मतलब प्लान से जो बनता है। और जो इसकी रियल लेंथ उससे बनता है, रियल लेंथ हमने अभी क्या है इस पे ड्रॉ नहीं करी है, तो रियल से बनता तो यहाँ पे क्या है बीटा बन जाता है। तो अब ये सारा कुछ ड्रॉ करने के बाद फाइनली हम इसके एंगल को क्या है मेजर कर सकते हैं, because question में क्या है एंगल नहीं दिया गया था, बट उसके बावजूद भी क्या है हम इसको सॉल्व करने के सा-, साथ साथ क्या है हम इसकी वैल्यू को फाइंड आउट कर पाए, अल्फा निकाल पाए, थीटा निकाल पाए, और क्या है बीटा या फाई निकाल पाए। ओके, तो इस तरीके से हमने क्या है क्वेश्चन के गिवन डाटा को नोट आउट किया, फिर उसको यूज करके इस फिगर की हेल्प से इसको यहाँ पे ड्रॉ किया। हमेशा एक काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है कि जो हमारी ये लाइन है, ये जो प्रोजेक्शन वाली, ये एलिवेशन लेंथ वाली लाइन और प्लान लेंथ वाली लाइन, ये दोनों ही लाइनें, दोनों पॉइंट एक स्ट्रेट लाइन होंगी, एक ही पॉइंट पे हमेशा मिलेंगे। ओके, जैसे कि हम क्या है <clears throat> यहाँ पे देख रहे हैं, तो हमारा जो ये ट्रू लेंथ वाली लाइन आई थी और ये हमारा जो पॉइंट होगा इसे मिला देंगे, तो ये हमारा क्या है, ये हमारी हो जाएगी प्लान लेंथ पीएल। ये हमेशा क्या है दोनों ही एक ही पॉइंट पे हमेशा मिलेंगे। ओके, तो इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। और I think अगर फिर से हम इसको समझना चाहें तो जल्दी जल्दी एक मिनट में समझ लेते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, एक्स वाई एक्सिस खींचेंगे, फिर क्या करेंगे, ये जो दो लेंथ दी गई थी हॉरिजॉन्टल प्लेन वर्टिकल प्लेन की डिस्टेंस, उसको हमने मेंशन कर लिया। उसके बाद सिंपली क्या करना है, क्वेश्चन ही करना है कि हमें जो हमारी लेंथ दी गई होती है, जो हमारी ये एलिवेशन लेंथ दी गई होगी या फिर प्लान लेंथ, उसका यूज करेंगे और उसका यूज करके जो इतनी लेंथ होगी सेम वही ये होगी, तो इससे क्या है परपेंडिकुलर डायरेक्शन में हम लाइन एक खींच देंगे। तो हमने क्या इसका यूज किया और लाइन खींच दी, और फिर ये लाइन को क्या है इससे क्या है ट्रू लेंथ यहाँ से यूज किया और ये क्या है आर्क लगा दिया। ये आर्क इस लेंथ को कहीं ना कहीं कट करेगा, तो हमें ये पॉइंट मिल गया। अब ये पॉइंट जैसे ही मिल गया वैसे ही हमने क्या है एक पैरेलल लाइन ड्रॉ कर दी, और फिर क्या है ये प्लान लेंथ का यूज करके फिर से आर्क लगा दिया, तो हमें एक पॉइंट ये मिला था, अब ये फिर मिल गया। फिर जब जैसे ही मिल गया तो हमें पता है कि ये वाले पॉइंट और ये दोनों पॉइंट एक ही जगह पे लाई करते हैं, तो हमने इसको क्या है ऊपर की ओर खींच दिया, तो हमारा ऊपर की ओर खींच दिया, और फिर क्या है यहाँ से क्या है इस लेंथ का यूज करके आर्क लगा दिया, तो हमें क्या है ये पॉइंट मिल गया। जैसे ही हमारा ये पॉइंट मिल गया वैसे ही हमने क्या है इसके पैरेलल लाइन खींच दी एक्स वाई एक्सिस के। फिर यहाँ से पॉइंट को उठाया और यहाँ से ट्रू लेंथ की वैल्यू लेकर के आर्क लगा दिया, तो हमारी ये ट्रू लेंथ मिल गई। अब ट्रू लेंथ के बीच में जो एंगल बनता है वो हमें मिल जाएगा, थीटा मिल जाएगा, फाई मिल जाएगा, इस तरीके से सारे एंगल हमें मिल जाएंगे। Because हमारे क्वेश्चन में एंगल नहीं थे, नहीं थे, फिर भी हमने क्या है इसको ड्रॉ किया इस चीज का यूज करके, और हम सारी चीजों को फाइंड आउट कर पाए। तो इस तरीके की आज हमारी इस क्लास को यहीं पे हम स्टॉप करते हैं। आगे आने वाली क्लासेस में और भी क्रिटिकल क्वेश्चन को हम एकदम इजी वे में सॉल्व करने वाले हैं और समझ के सॉल्व करने वाले हैं। तो ओके, आज की क्लास को यहीं पे स्टॉप करते हैं। तो thank you class.
Thank you for watching. Please subscribe my channel.